तो hello everyone, welcome back to our channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डेलॉइट की न्यू रिक्रूटमेंट के बारे में, जो कि 2024 के लिए निकाली गई है, जिसमें 3200 प्लस वैकेंसी निकाली गई है, जिसके लिए ऑल ओवर इंडिया से कोई भी male and female candidate apply कर सकता है। और यहाँ पे आप सभी को बता दें कि फ्री ऑफ कॉस्ट आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी एप्लीकेशन फीस या कोई भी चार्जेस आपको पे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो one of the best opportunity 2024 में आप सभी को मिलने वाली है, क्योंकि इसमें वर्क फ्रॉम होम का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है। तो वीडियो को लास्ट तक आप जरूर देख लेना, पूरी इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ शेयर कर देंगे कि अप्लाई कैसे करना है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है, हर एक चीज आपको इस वीडियो में क्लियर हो जाएगी। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे प्रेस कर लें, ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक जॉब अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये वैकेंसी डेलॉइट की तरफ से निकाली गई है, जिसमें आपको फ्री लैपटॉप प्लस वाईफाई आप सभी को मिल जाता है। साथ ही में वर्क फ्रॉम होम का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है, जिसमें पैंतीस हजार रुपए पर मंथ तक की आपको जॉब यहाँ पे मिल जाएगी। जिसमें आप देख सकते हैं इसके लिए ऑल ओवर इंडिया से कोई भी interested eligible candidate form apply कर सकता है, और जो भी कैंडिडेट एलिजिबल है वो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। बाकी का अगर हम यहाँ पे बात करें तो डेलॉइट के बारे में आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है, तो डेलॉइट के बारे में आप यहाँ पे इंफॉर्मेशन चेक कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पे एक शॉर्ट ओवरव्यू आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा इस वैकेंसी के बारे में, तो एक शॉर्ट ओवरव्यू भी यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। इसके अलावा अगर हम बात करें पोस्ट एंड वैकेंसीज के बारे में तो 3200 प्लस आपकी वैकेंसी निकली है, जिसमें अगर आप देखेंगे नेम ऑफ पोस्ट तो यहाँ पे associate, customer service, graduate trainee, engineer, executive, consulting associate and others post यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाती हैं। अगर हम एज लिमिट देखें तो 18 से 40 साल तक के मेल एंड फीमेल कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और वहीं पे अगर आप एजुकेशन क्वालिफिकेशन की तरफ चलें तो यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे कोई भी कैंडिडेट जो मिनिमम अंडर ग्रेजुएट है वो इसके लिए अप्लाई कर सकता है। तो कम से कम आप अंडर ग्रेजुएट होने चाहिए, तभी आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। इससे ऊपर अगर आपकी क्वालिफिकेशन है तो बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाती हैं। अगर हम पे स्केल यानी सैलरी की बात करें तो चौंतीस हजार सात सौ से लेकर तैंतालीस हजार आठ सौ रुपये पर मंथ एक्सपेक्टेड आपको सैलरी मिल जाती है। और सिलेक्शन प्रोसेस में अगर हम बात करें तो केवल इंटरव्यू बेसिस पे आपका सिलेक्शन होता है। अगर आप इंटरव्यू को क्वालिफाई कर लेते हैं तो एक नॉर्मल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आप सभी का होता है। वहीं पे अगर एप्लीकेशन फीस की बात करें तो आप किसी भी कैटेगरी से, किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी चार्जेस आपको पे करने की जरूरत नहीं पड़ती। बात करें how to apply, तो अप्लाई करने के लिए यहाँ पे आप सभी को कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। वैसे आप सभी को लाइव में दिखाने वाला हूँ कि कैसे आपको अप्लाई करना होता है, तो वीडियो के अंत तक आप बने रहिए। अगर यहाँ पे आप देखेंगे who can apply, तो ऑल ओवर इंडिया से male and female both candidate इसके लिए एलिजिबल हैं और फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगर यहाँ पे हम बात करें कि डेलॉइट रिक्रूटमेंट के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन के कैसे अप्लाई कर सकते हैं, तो अप्लाई करने का प्रोसेस आपको बताएंगे, लेकिन आप इसके लिए केवल ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स मेंशन की गई हैं, तो 16 जुलाई 2024 से इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं और 25 अगस्त 2024 इसकी लास्ट डेट है, तो फटाफट से आप इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर दीजिए। अगर हम बात करें डेट ऑफ इंटरव्यू के बारे में तो एप्लीकेशन फॉर्म शॉर्टलिस्टेड होने के बाद आपको एक कंफर्मेशन मेल मिल जाता है कि इस डेट एंड इस लोकेशन पे आपका इंटरव्यू होगा, तो उसके अकॉर्डिंग अपना इंटरव्यू अटेंड कर सकते हैं और इंटरव्यू दे सकते हैं। यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिंक का सेक्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा, जिसमें सबसे पहले लिंक आपको अप्लाई ऑनलाइन की दी गई है, साथ ही में डेलॉइट वर्क फ्रॉम होम का भी लिंक आपको यहाँ पे दिया गया है। तो अप्लाई करने के लिए स्क्रीन पे जो आपको वेबसाइट दिख रही है इसे किसी भी ब्राउजर में सर्च करें, आगे का प्रोसेस आपको बताते हैं। सबसे पहले आप जो भी डिवाइस यूज करें, जैसे मोबाइल, लैपटॉप, डेस्कटॉप, कोई भी डिवाइस हो, आप इसमें कोई भी ब्राउजर ओपन कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे गूगल ओपन किया हुआ है और यहाँ पे आप सभी को सर्च करना होगा study for dreams dot in. ये सर्च करने के बाद आप सभी के सामने इस तरीके का इंटरफेस यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि ऊपर सबसे ऊपर देखेंगे तो study for Dreams सरकारी result and government job notification आपको देखने के लिए मिल जाएगा। इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे Deloitte Recruitment 2024 आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा। इनकेस अगर आपको यहाँ पे नहीं मिलता है तो लेटेस्ट जॉब सेक्शन में जाके आप चेक कर सकते हैं या फिर सर्च करके भी इस नोटिफिकेशन को फाइंड आउट कर सकते हैं। जैसे आपको नोटिफिकेशन दिखता है आप इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद ये डिटेल इन्फॉर्मेशन आप सभी के सामने ओपन हो जाती है, जिसमें डेलॉइट के बारे में हर एक डिटेल आप सभी को दी गई है, जो कि आप यहाँ पे चेकआउट कर पा रहे होंगे। और ऑलरेडी मैंने आप सभी को इसके बारे में बता दिया, बट फिर भी कोई डाउट है तो आप चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पे सिंपल आपको स्क्रॉल डाउन कर लेना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिंक्स के सेक्शन में आपको आ जाना है, जिसमें अप्लाई ऑनलाइन का बटन आपको दिया हुआ है, तो क्लिक here पे आपको करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद आप डेलॉइट की ऑफिशियल रिक्रूटमेंट वेबसाइट पे रीडायरेक्ट हो जाते हैं, जहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे आप देखेंगे बहुत सारी वैकेंसीज आपको देखने के लिए मिल जाएंगी, जिसमें आपको job title, location and date आपको देखने के लिए मिल जाती है। अब इसमें आप अगर चाहें तो यहाँ पे टाइटल लोकेशन के अकॉर्डिंग फिल्टर भी कर सकते हैं। अगर आप सिंपल सर्च करना चाहते हैं तो यहाँ पे बस आपको अपनी क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग जॉब सर्च करनी है। अगर देखिए आपके पास एक्सपीरियंस है तो बहुत अच्छी बात है, एक्सपीरियंस वाले कैंडिडेट के लिए तो बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटी आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो कि फ्रेशर कैंडिडेट होते हैं, उनके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं होता, तो उनके लिए जॉब्स। तो यहाँ पे आपको सर्च, जॉब सर्च का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे experience professional jobs and freshers job आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। तो यहाँ पे Freshers जॉब पे आपको कर देना है क्लिक। क्लिक करने के बाद आप सभी यहाँ पे देखेंगे जो Freshers वाली जॉब है वो आप सभी को यहाँ पे दिखा देगा। तो इसमें कुछ Freshers वाली अभी रिसेंटली जॉब्स निकली हुई हैं, वो यहाँ पे देख सकते हैं कौन सी कौन सी डेट में पोस्ट की गई है, कौन सी कौन सी डेट को यहाँ पे निकली हुई है, तो वो सभी वैकेंसीज आप सभी को यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती हैं। तो इस तरीके से ये वैकेंसी यहाँ पे दे रखी है, जैसे strategy and transaction valuation and the modelling CA fresher AM Mumbai में आप सभी की लोकेशन रहेगी। 22 जुलाई को इसे अपडेट किया गया, तो लेटेस्ट ये जॉब है, इस पर आप क्लिक करेंगे।
तो इसकी डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको देखने के लिए मिल जाएगी। डेजिग्नेशन असिस्टेंट मैनेजर का आप सभी का रहेगा, जॉब टाइटल आप सभी देख सकते हैं और सारी चीजें आप सभी को यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगी। वर्क प्रोफाइल आप सभी को दे रखी है, क्वालिफिकेशन आप सभी को दे रखा है, लोकेशन दे रखा है, वर्किंग वगैरह ईच एंड एवरीथिंग आप सभी को यहाँ पे क्लियर कर दिया जाता है। जब आपको लगता है कि आप इसके लिए एलिजिबल हैं और आप इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं तो सिंपल आपको यहाँ पे अप्लाई नाउ का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप सभी के सामने login वाला इंटरफेस आता है, जिसमें सबसे पहले आपको साइन इन करना है। अगर आप पहली बार अप्लाई कर रहे हैं तो आपको न्यू अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा, लेकिन अगर आपने पहले कभी इसके लिए अप्लाई किया है इस वाली वेबसाइट पे आके तो आप इसमें ईमेल एड्रेस एंड पासवर्ड डाल के साइन इन कर सकते हैं। और पहली बार अप्लाई करने वाले कैंडिडेट को यहाँ पे क्रिएट एन अकाउंट पे करना होगा क्लिक। और क्रिएट एन अकाउंट पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ डिटेल्स हैं जो कि आपको फिल करनी होंगी, जैसे कि ईमेल एड्रेस हो गया, रीटाइप ईमेल एड्रेस हो गया, पासवर्ड हो गया, first name, last name, country, phone number, ये सारी डिटेल्स आप सभी को यहाँ पे डालनी होती है। और उसके बाद क्रिएट अकाउंट पे कर देना है क्लिक। तो जो यहाँ पे ईमेल आईडी एंड पासवर्ड आपने डाला है उसी डिटेल्स को यूज करके आप साइन इन कर लेंगे। और साइन इन करने के बाद जिस वैकेंसी के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे मेन काम यही रहता है कि सबसे पहले आप यहाँ पे अपना अकाउंट क्रिएट कर लें और उसके बाद ईमेल एड्रेस एंड पासवर्ड डाल के साइन इन कर लें। और साइन इन करने के बाद फिर डायरेक्टली आप किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और ये एकदम जेन्युइन प्रोसेस है जो कि डेलॉइट की तरफ से ऑफिशियली आपको देखने के लिए मिलता है। तो पूरा प्रोसेस आपके साथ शेयर किया है। इस तरीके से आप डेलॉइट की किसी भी वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारी वैकेंसीज ऐसी हैं जिन्हें डायरेक्टली हम अपने टेलीग्राम ग्रुप में शेयर करते रहते हैं। तो टेलीग्राम का चैनल का जो लिंक है वो भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप टेलीग्राम से भी कनेक्ट हो जाएं ताकि सारे जॉब अपडेट आपको रेगुलर मिलते रहें और डायरेक्टली मिलते रहें। तो आप टेलीग्राम ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूलें। और वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली जॉब अपडेट के नोटिफिकेशन भी आपको इसी तरीके से सबसे पहले मिलते रहें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बस इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत। तो आप टेलीग्राम ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूलें और वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली जॉब अपडेट के नोटिफिकेशन भी आपको इसी तरीके से सबसे पहले मिलते रहें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बस इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।